तो यहांपर जो आपका question number 10 है उसमें ये data दिया गया है, commodity दिया है, base year का price और quantity दिया गया है, current year का price और quantity दिया गया है, उसके बाद current year का जो price है उसको हम किसे denote करते है P1 से और जो quantity है उसको हम किसे denote करते है Q1 से तो मैंने यहापे Q1 लिख दिया है ठीक है और यह सारी values तो आपके textbook में यानि कि इस question में दी गई है देखो solution में आप लोगों को ऐसे ही table बना करके करना है एकदम अच्छे से अब ही find क्या करना है वो देखो find करना है आप लोगों को value index number using simple aggregate method क्या find करना है value index number तो value index number find करने का formula क्या बता है था मैंने value index number value index number को कैसे लिखते है v01 is equal to क्या होता है formula summation of p1 into q1 upon summation of p0 into q0 into 100 तो अगर हमें value index number चाहिए तो हमारे पास क्या क्या होना चाहिए p1 into q1 का total होना चाहिए और p0 into q0 का total होना चाहिए मतलब क्या हुआ इसका कि हमें यहां पे दो और columns बनाने पड़ेंगे एक column होगा p0 into q0 का और दूसरा होगा p1 into q1 का ठीक है तब भी तो हम लोग इसका total निकाल पाएंगे न दोनों का 40 का multiply करना है 16 में तो देखो 4 6 जा क्या होता है 6 4 24 carry 2 4 1 जा 4 2 6 64 और यह 0 है तो 0 640 आ गया फिर इन दोनों का multiply करना है तो 380 आ जाएगा उसके बाद इन दोनों का तो 12 5 जा क्या होता है 60 0 है तो 0 फिर 2 8 जा 16 carry 1 2 2 जा 4 1 5 0 है तो 0 ठीक है अभी यहाँ पर हम लोग क्या निकालेंगे P1 into Q1 यानि कि अभी इन दोनों को multiply करना पड़ेगा ठीक है तो 40 into 18 करेंगे तो 8 4 जा क्या होता है 32 होता है carry 3 फिर 4 जा 4 3 7 0 है तो 0 यहाँ पर आगया 720 अभी इन दोनों का multiply करेंगे तो 6 2 जा 12 6 जा 6 1 7 0 है तो 0 ठीक है फिर 15 into 24 करेंगे तो चलो इसको तो अलग से multiply करके देखना पड़ेगा 15 और 24 चलो multiply करो 4 5 जा 20 carry 2 4 जा 4 2 6 2 5 जा 10 carry आगया 1 2 जा 2 1 3 0 6 3 कितना आया 360 तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 360 ठीक है फिर उसके बाद multiply करना है 60 और 16 का तो 6 6 जा 36 carry 3 6 1 जा 6 6 1 जा 6 plus 3 960 अभी इन दोनों का multiply करना है 25 और 36 का तो 25 और 36 चलो multiply करते हैं 30 carry 3 6 2 जा 12 plus 3 15 आगया यहाँ पर 35 15 3 2 जा 6 1 7 0 10 9 ओके 900 समझ में आया इतना हमने क्या किया पहले तो इन दोनों को multiply किया यहाँ पे लिखा और इन दोनों को एक साथ में multiply किया और यहाँ पे लिखा ठीक है अब इन दोनों का हम लोग total लिखा लेंगे तो चलिए plus कर देते 0 0 0 0 ठीक है फिर यहाँ पर क्या आएगा 6 plus 4 10 10 plus 10 plus 8 18 18 plus 6 24 ठीक है फिर 6 plus 6 12 plus 6 18 18 18 plus 2 20 20 plus 5 25 plus 3 28 यहाँ पर क्या आजाएगा 2840 ठीक है यह हो गया इसका total P0 into Q0 का ठीक है अभी इसका total निकालते है तो यहाँ पर रह जाएगा 0 फिर 6 plus 6 12 12 plus 12 plus 2 14 14 plus 2 16 का 6 carry 1 फिर यहाँ पर 7 plus 7 14 1 रुको 7 plus 7 14 हो जाएगा और 9 plus 9 18 ठीक है तो अभी इन दोनों को plus करेंगे तो 8 plus 4 12 carry 1 यहाँ पर 3 और यह 3 है इसमें add कर देंगे और 1 को भी add करना है carry था तो 5 1 6 यहाँ पर 3 कितना आया 36 ठीक है यहाँ पर आ जाएगा 3660 ठीक है इतना आप लोगों को समझ में आया तो अब आगे भी समझ आ जाएगा आगे तो और भी आसान है देखें इसमें आप ऐसे dash dash कर देना ठीक है अभी table से क्या-क्या मिला आप लोगों को यहाँ पर लिखो from the table table से हमें क्या मिला? summation of P0 into Q0 कितना मिला है? 2840 तो लिख देते हैं यहाँ पर 2840 और summation of P1 into Q1 कितना मिला है? यह देखो 3660 यहाँ पर लिख देते हैं 3660 तो अब भी क्या करेंगे? इस फॉर्मूले में values put करेंगे तो summation of P1 into Q1 3660 summation of P0 into Q0 2840 into 100 तो अब क्या होगा? देखो 0 से 0 कैंसल कर दो और इन दोनों को क्या कर दो? दिवाइड कर दो तो क्या आएगा? चलो करते हैं और देखते हैं कि हमको answer क्या मिलता है? तो यहाँ पर 366 को divide करेंगे 284 से तो यह वन टाइम में जाएगा यहाँ पर 284 चलो माइनस करते हैं तो यहाँ पर 2 आजाएगा और यहाँ पर 8 आएगा यहाँ पर 0 ठीके? point लगाते है 0 बढ़ाते हैं अब यह कितने time में जाएगा तो यह 2 time में जाएगा 2 4s आ 8 2 8s आ 16 2 2s आ 4 1 5 चलो minus करो तो यहाँ पर 2 आ जाएगा 11 minus 6 करेंगे तो 5 और यहाँ पर 2 ठीक है point लगाया है यह 0 बढ़ा देते हैं अब कितने time में जाएगा तो अगर आप इसको 9 time में करोगे ना तो इससे तो जादा ही हो जाएगा 8 time में करो 8 4 is the 32 carry 3 8 8 is the 64, 67 8 2 is the 16 plus 6, 22 चलो minus करते हैं यहाँ पर 8 हो जाएगा और 11 minus 7 करेंगे तो 4 आएगा ठीक है? 10 minus 2 किया तो 8, 11 minus 7 किया तो 4 4 minus 2 करेंगे तो 2 यहाँ पर 0, ठीक है? पॉइंट लगाए, 0 बना देते हैं अब कितने time में जाएगा? 2, 4, 8, 0 तो again यह 8 time में ही जाएगा तो कितना मिलेगा हमको यहाँ पर देखें मैं यहाँ पर कर रही हूँ 2, 4, 8, 0 8 time में ले करके जाएगे तो 2, 2, 7, 2 चलो, minus करो, यहाँ पर 8 आजाएगा यहाँ पर 0, 4 minus 2, 2 ठीक है? यहाँ पर 0 पॉइंट लगाए, 0 बना देते अब यह कितने time में जाएगा? तो 8 time में अगर करेंगे तो फिर तो जादा हो जाएगा? चलो, 7 time में ले करके जाएगे 7, 4 सा 28, carry 2 7, 8 सा, कितना होता है? तो 7, 7 सा 49, 7, 8 सा 56 57, 58 फिर 7, 2 सा 14, plus 5, 19 चलो, minus कर देते हैं तो यहाँ पर 2 आएगा और यहाँ पर 17 minus 8 करेंगे तो 9 और यहाँ पर क्या बचेगा? 9 minus 9 करेंगे तो 0 और यहाँ पर भी 0 ठीक है? समझ में आए इतना? 92 एक और आगे जाएंगे उसके बाद बस करेंगे तो यह 920 आगया ठीक है? तो 920 अग जब हमने 2 बार में किया था तो 568 आया था अगर 3 बार में इसको किया जाए तो अगर 3 बार में भी होता है चलो एक पर दिखते है 3, 4s are 12 carry 1 8, 3s are 24 25 3, 2s are 6 6, 852 ठीक है? तो ऐसे करके आप तो यह आगे बढ़ता ही जाएगा लेकिन हमें यहीं पर रुख जाना है बोला थाना पॉइंट के बाद 5 नमबर ही आगे जाना ठीक है? तो अभी आप इसका अंसर क्या लिखोगे? क्या लिखना है आप लोगों को देखो 1.288 यहाँ पर 7 है तो 7 ही लिखना क्योंकि 7 के बाद क्या है? 3 है जो कि 5 से छोटा है तो हमें यहाँ पर बढ़ाना नहीं है तो 2.887 लिख दीजिए समझ में आया? इंटू 100 अब जब मल्टिप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? यहाँ पर 1.288.700 1.2.3.4 यहाँ पर हम पॉइंट लगा देंगे यानि कि देखवा भी मैं मिटा करके एकदम अच्छे से लिख देती हूँ इसका आंसर कि वैल्यू इंडेक्स नंबर इस इक्वल टू 128.87 समझे? तो यह आपका हो गया फाइनल आंसर अब यह कोश्चन नंबर 11 देखेंगे तो देखो जैसे आपने कोश्चन नंबर 10 को सौल्व किया था ना वैसे ही आपको इसे भी करना है इसमें की डिटा दिया गया है कॉमोडिटी दिया है A, B, C, D, E जैसे पिछले वाले कोश्चन में दिया था फिर बेस एर का प्राइस और कॉंटिटी दिया गया है तो बेस एर के प्राइस को हम क्या लिखते है P0 कॉंटिटी को Q0 करन्ट एर का प्राइस और कॉंटिटी दिया गया है तो करन्ट एर के जो प्राइस है उसको हम लिखते है P1 और कॉंटिटी को क्या लिखते है Q1 ठीक है तो अगर हमको value index number निकाल ला है तो हमार पस क्या क्या होना चीए summation of p1 into q1 और summation of p0 into q0 तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे p into q0 calculate करेंगे उसके बाद उसका total और फिर इसका भी total फिर बाद में हम क्या करेंगे इन दोनों values को formula में रख देंगे जिससे हम कौनसर में जाएगा ठीक है तो चलिए करते हैं इन दोनों का multiply करो 5 to the 10 carry 1 5 to the 10 1 11 ठीक है 1100 आ गया फिर उसके बाद इन दोनों का multiply करो 7 6 क्या होता है 42 carry 4 7 7 plus 4 11 ठीक है यहाँ पे 0 है तो 0 आ गया यह वाला 0 कहां से आया यह लेको यहां से आया दोनों का multiply करो 6 8 48 4 आ चाहेगा carry 6 6 6 plus 4 108 और 0 ओके फिर इन दोनों का multiply करो तो 12 into 12 क्या होता है 144 और यह वाला 0 यहाँ पर आ जाएगा फिर इन दोनों का करेंगे तो 2 2 double 0 समझे डबल 0 कहां से आया यह दोनों double 0 आ गया ना यहाँ पर मतलब यह दोनों 0 यहाँ पर आ गया अब इसको total कर देते है तो 0 0 0 0 आ गया ठीक है फिर आके देखो तो 2 plus 8 10 plus 4 14 का 4 carry है 1 1 plus 1 2 2 plus 4 6 6 plus 8 8 plus 1 क्या हो जाएगा 9 यहाँ पर आ गया 9 ठीक है फिर उसके आके देखेगा अभी कुछ भी carry नहीं है ठीक है 1 2 3 4 plus 2 6 क्या आ गया 6,940 यह क्या है हमारा P 0 into Q 0 लिग देते हैं यहाँ पर 6,940 ठीक है टेबल से हमको यह मिला अभी यह निकालते हैं तो इन दोनों का मल्टिप्लाई करो 7,4,28 carry 2 7,7,2 9,80 आ जाएगा यहाँ पर ओके फिर इन दोनों का मल्टिप्लाई करना है तो 9,2,18 carry 1 9,2,18 1,19 यहाँ पर 0 1,918 फिर इन दोनों का मल्टिप्लाई करेंगे तो चलो इसको हमें अलग से करना पड़ेगा है ना 4,5,20 carry 2 4,0,0 2,4,1,4 1,5,10,1,1,0,7,4,1 1,4,7,0 लिख देते हैं फिर उसके बाद अभी इन दोनों का मल्टिप्लाई करना है हमको 140 x 15 0,5,4,20 carry 2 5,1,5,2,7 1,0,1,4,1,1,0,0,7,4,11,2 2100 समझ में आ रहें कैसे कर रही हूं मैं उसके बाद अभी यह दोनों को मल्टिप्लाई करते हैं क्या करना है बस मल्टिप्लाई यह तो करना है यह तो आपने पहले सीका ही है 8 फाइजा कितना होता है 40 8 फाइजा 40 44 8 बन्जा 8 ठीक है गया गया उसके बाद 2 फाइजा 10 2 फाइजा 10 11 2 बन्जा 2 3 0 4 3 4 4 3 4 0 यहाँ पर लिक देते हैं 4 3 4 0 अब क्या करेंगे तो इन सभी का हमना टोटल निखा लेगे ठीक है तो इन सभी का टोटल चलिए करते हैं जीरो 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 आ चाहेगा यहाँ पर उसके बाद देखो 8 प्लस 8 16 16 प्लस 16 प्लस 4 20 20 प्लस 7 27 कैरी कितना है 2 है फिर अभी आगे करते हैं तो 9 प्लस 9 18 18 प्लस 18 प्लस 4 22 23 23 26 26 27 28 कैरी अभी 2 है 1 2 4 8 और 10 कितना आया 10,870 समझ मैं यहाँ आप मैं लिख देती हूँ 10,870 यह क्या हो गया Summation of P1 into Q1 ठीक है अब उसके बाद क्या करेंगे formula में values को put कर देंगे जिससे हमको answer मिल जाएगा तो चलिए कर देते हैं formula क्या है value index number का Summation of P1 into Q1 upon Summation of P0 into Q0 into 100 Summation of P1 into Q1 10,870 आया है लिख देते हैं फिर Summation of P0 into Q0 6940 into 100 अब क्या होगा तो देखो 0 से 0 cancel हो जाएगा अभी इसको हम इससे divide कर देते हैं लिखेंगे यहाँ पर 1087 और 694 ठीक है कितने time में जाएगा देख करके बता one time में जाएगा है ना तो क्या आएगा 694 चलिए माइनस कर देते हैं तो 7-4 करेंगे 3 18-9 करेंगे तो 9 आजाएगा 9-6 करेंगे तो 3 ठीक है अब कितने time में जाएगा तो अभी तो हमको point लगा करके 0 बढ़ाना पड़ेगा तो 6 फाइजा 6 फाइजा 30 6 फाइजा 36 ओके 5 time में करते हैं 5 फाइजा 20 केरी 2 5 9 is a 45 47 5 6 30 34 ओके 0 13-7 करेंगे तो 13 7 8 9 10 11 12 13 6 8-4 करेंगे तो 4 आजाएगा 0 ठीक है अब इसको आगे करते हैं यहां पर क्या आया 460 तो point लगाते है 0 बढ़ा देते देखो यहां पर क्या हो गया 4600 अब यह कितने time में जाएगा तो 5 बार में क्या था तो इतना आया था 6 बार में करके देखते हैं चलो 6 4 is a 24 carry 2 6 9 is a 54 56 ठीक है 6 6 is a 36 36 plus 5 क्या हुचाएगा 41 समझे ऐसे माइनस करेंगे तो यहां पर 6 आएगा यहां पर 3 आएगा यहां पर 4 आएगा यहां पर 0 फिर क्या करेंगे हम तो 0 बढ़ा देंगे अब यह कितने बार में चाहेगा तो 6 बार में चाहेगा क्या चाहेगा यहां पर 4164 चलिए माइनस करिए तो यहां पर 6 आएगा वह 15 वाइनस 18 करेंगे तो 9 2-1 करेंगे यहां यह पर 0 196 आया यहा तो अब ही देखो 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7 आ जाएगा, ठीक है, 8-3 करेंगे तो, 8 में से 3 को माइनस कर दिया तो 5 आ जाएगा, ठीक है, फिर 0 बढ़ा देते हैं, अब ये कितने टाइम में जा सकता है, सोचिए, सोचिए, तो अगर मैं 6 टाइम में करूँ, 6 टाइम में तो इतना आता है, 7 टाइम में क 7, 6 आ, 42, 42, 48, समझें, अगर आप इसको 8 बार में करतें, तो 8, 4 आ, 32, एक बार देख लेते हैं ना, फिर 32, करे 3, 8, 9 आ, 72, 75, करे आता 7, 8, 6 आ, 48, 48, प्लस 7, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 55, क्या था, 55, 52, ओके, तो इसको आप 8 टाइम में कर सकते थे, कितने बार में, 8 बार में कर सकते थे, ठीके, तो बस यहीं पर रुख जाए, अभी इसके आगे कुछ नहीं करना है, क्योंकि देखो, पॉइंट के बाद हम लोग 5 नंबर आगे जा चुके हैं, तो अभी अंसर क्या लिखगे, देखो एकदम ध्यान से, 1.566, और यहां पर क्या आएगा, तो ध्यान से देखो, 2 के बाद क्या है, 8, 5 से जाधा नंबर है, 8 पाज पाँच से जाधा है कि कम है, जाधा है, तो जब यह जाधा रहेगा, तो हम क्या करेंगे, यह जो 2 है, इसको एक आ दिखिए 1.5663 समझ में आया अभी पूरा मिटा देती हूँ फिर यहाँ पे इंटू 100 लिखेंगे multiply करेंगे 100 से तो 1.5663.00 पॉइंट कहाँ पे लगाना है चाहाँ नमबर के बादे एक दो तीन चाहाँ यहाँ पे तो देखो value index नमबर आपको क्या मिलेगा V01 is equal to 156.63 समझ में आया देखो इसका answer क्या आया है थोड़ा समय इसको dark कर देती हूँ 156.63 ओके तो यह हो गया आपका final answer तो जब भी exam में आया value index नमबर निकाल ले तो आप यह वाले formula का use करोगे price index नमबर आपने पहले सीखा यह और quantity index नमबर भी आपने सीखा है ok question number 12 देख लेते हैं हम लोग तो यहाँ पे देखो question में क्या बोला गया कि find x if the price index नमबर by simple aggregate method is 125 देखें आपको x का value find करना है यह जो x है ना इसका value find करना है अगर price index नमबर कितना है 125 देखो क्या दिया गया है price index नमबर यानि कि p01 है 125 तो आपको x का value find करना है ठीक है तो यह कुछ ज़्यादा hard नहीं है बहुत है आसान है बस आप देखो सबसे पहले इसका total करो यह क्या है base year यानि कि p0 समझ में आया base year मतलब p0 price दिया न इसलिए p आएगा अगर quantity रहता तो क्यों आता ठीक है current year का price दिया यानि कि यह क्या है p1 अभी इसका total करते है तो 8 plus 8 16 16 plus 2 18 plus 2 20 26 का 6 और carry 2 1 2 3 5 7 क्या आगया यहाँ पे 76 ठीक है अभी इसका total करते है 2 8 8 plus 8 16 plus 2 18 plus 2 20 1 2 4 6 80 ठीक है 80 और यह जो x है इसको भी तो लिखना पड़ेगा ना तो 80 plus x लिखेंगे हम लोग 80 plus x ठीक है समझे तो table से हमको क्या क्या मिला वो यहाँ पर मैं लिखती हूँ देखो यहाँ पर लिख रही हूँ from the table table से हमें मिला summation of p0 जो की है 76 तो यहाँ पर लिख दिया 76 और क्या मिला है summation of p1 ठीक है summation of p1 जो की है 80 plus x तो यहाँ पर हमने लिख दिया 80 plus x ओके और question में एक और चीज़ दिया गया है price index number यहाँ पर मैं लिखती हूँ कि price index number यानि कि p01 कितना दिया है 125 यह question में दिया गया है यहाँ पर लिख दीजिए given चलो अभी formula योज़ करते है price index number का तो p01 यानि कि price index number is equal to क्या होता है summation of p1 upon summation of p0 into 100 तो देखो यह जो p01 है यह कितना दिया 125 तो इसके place पे 125 लिख देंगे summation of p1 80 plus x यहाँ पर लिखेंगे 80 plus x summation of p0 76 into 100 ठीक है अभी क्या गर होगे यह जो 76 है ना इसको इधर लेलो तो यह इधर आने के बाद क्या हो जाएगा दिवाइड में हो जाएगा ठीक है तो 125 into 76 और 100 को आप इधर लेलो रुको 100 को बाद में लेना यहाँ पे लिखो 80 plus x और 100 इधर multiply में है ठीक है अभी इन दोनों को multiply कर देते हैं तो 125 into 76 चलो multiply करते हैं 65 is a 30 62 is a 12 61 is a 6 75 is a 35 72 is a 14 फिर उसके बाद 77 is a 8 0059 9500 आ गया 100 को इधर लेलो यह डिवाइड में हो जाएगा इस इक्वल तो 80 प्लास x फिर 00 cancel 00 cancel यहाँ पे क्या आ गया 95 80 को इधर लेलो माइनस 80 हो जाएगा is equal to x यानि कि x का वेलो हमको क्या मिलेगा चलो माइनस करते हैं 5-0 5-9-8 क्या तो 1 यानि कि x का वेलो हम लोगों को क्या मिला 15 समझ में आया देखो question में क्या बोला था find x x का वेलो find करना था जो हमने find कर लिया ओके यहाँ पे आपका 12th question कंप्लीट हुआ ठीक है अब इसके आगे एक और question बचा हुआ है question number 13 जो इसी के जैसा है तो आप इसको लिख लेजिए उसके बाद मैं आप लोगों को इस exercise का last sum भी बता देती हूँ अभी हम question number 13 देखते है तो इसमें क्या क्या दिया है देखो यहाँ पे प्राइस इंडेक्स नमबर दिया गया है 120 देखो मैं यहाँ पे लिखती हूँ P01 दिया गया है 120 ठीक है और इसमें बोला गया है कि आपको 1995 को base year consider करना है यह वाला year आपका base year होगा base year मतलब क्या P0 अगर यह base year है तो यह क्या होगा current year होगा current year मतलब क्या P1 ठीक है आपको find क्या करने बोला गया है y का value आप लोगों को find out करना है और यह data दिया गया है commodity दिया है फिर price दिया है और price दिया है 2003 का यहाँ पे 1995 का ठीक है तो चलिए इसको हम लोग solve कर लेते हैं अब भी इसका total करेंगे तो 5 प्लस 5 10 कर 0 1 करी 9 प्लस 8 क्या हो जाएगा 17 17 प्लस 3 20 210 हो जाएगा और यह y है तो y भी लिखेंगे 210 प्लस y यानि कि P0 आपको क्या मिला 210 प्लस y लिख दीजेए यहाँ पे table से हमको क्या मिला summation of P0 is equal to 210 प्लस y ठीक है समझ में आया इतना उसके बाद अभी इसको total करते हैं तो 6 प्लस 4 10 हो जाएगा 10 प्लस 2 12 प्लस 2 14 क्यारी 1 1 7 8 8 प्लस 9 17 17 प्लस 1 18 प्लस 4 22 ठीक है फिर 1 2 क्या हो जाएगा 324 ओके तो यह आपको क्या मिला summation of P1 summation of P1 कितना है 324 तो यहाँ पे हमने लिखा 324 ठीक है Price Index Number क्या दिया गया है 120 यहाँ पे लिख देते हैं 120 Price Index Number is equal to 120 यह question में दिया गया है अब यह formula लिखो Price Index Number का Summation of P1 upon summation of P0 into 100 तो P01 कितना है 120 है Summation of P1 2 क्या है 324 324 Summation of P0 है 210 प्लस Y इन्टू 100 अब भी क्या करेंगे देखो एक काम करते हैं यह जो दोनों टॉम्स है ना इनको इधर ले ले लेते 120 को उधर ले लेते तो क्या हो जाएगा 210 210 प्लस Y देखो आप कैसे भी करके Solve कर सकते हैं आपके उपर है यहां तक मैंने बता दिया ना अब आप कैसे भी करके Y का value निकालो ठीके तो मेरे को जैसे ठीक लग रहा है मैं वैसे कर रहूँ अगर आपको लगता है कि आप इसको ऐसे करके यह भी Solve कर सकते हैं तो आप करो ठीके कोई प्रॉब्लम नहीं है चलो 120 को मैंने उधर अगर लूँगी तो 324 into 100 upon 120 होगा अब भी 0 से 0 कैंसल हो जाएगा 324 को क्या हम 12 से कैंसल कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते देखो बताती हूँ मैं 324 और 12 12 2 से 24 माइनस करेंगे यहाँ पर 8 आजाएगा यहाँ पर 0 84 ठीके अभी 12 7 से क्या होता है 84 होता है यनि कि क्या आया यहाँ पर 27 ठीके अगर इसको 12 से कैंसल करेंगे तो यहाँ पर 27 आएगा यहाँ मैं लिखती हूँ 27 into 10 ओके समझ में आ रहे उसके आगे क्या होगा दिखे मैं बताती हूँ दिखे यहाँ पर 27 into 10 करेंगे तो 270 हो जाएगा अभी यहाँ पर क्या है 210 प्लस Y है यह काम करते 210 को उधर ले लेते है तो Y is equal to 270 minus 210 अभी minus करेंगे तो क्या आएगा 0 minus 0 तो 0 7 minus 1 करेंगे तो 6 आएगा 2 minus 2 करेंगे तो 0 यानि आपको यहाँ पर Y का value मिला क्या तो Y का value आप लोगों को मिला 60 ठीके इसके आगे यह जो 0 है न इसको आप हटा दीजिए बस यह होगे आपका final answer question में क्या बोला गया था Y का value निकाल ले और हमने Y का value निकाल लिया जो क्या आया 60 यहाँ पर आपका जो 13 वाला question था यह भी complete हुआ और इसी के साथ ही जो हमारा exercise 5.1 है यह भी पूरा के पूरा complete हो गया ठीके इसमें 13 question दिये गये थे सब के सब हमने solve कर लिये हैं क्या क्या सिखा हमने इसमें price index number हम कैसे निकाल सकते हैं by using simple aggregate method ठीके अब भी हमने simple aggregate method ही सिखा है simple aggregate method अभी दूसरा वाला method बाकी है जो भी हम लोग आगे सिखेंगे ठीके यहाँ पर हमने क्या क्या सिखा price index number quantity index number और value index number ठीके तो अभी जो हमारा next video होगा उसमें हम exercise 5.2 को start करेंगे ठीके चलो अभी next video में मिलते हैं Thank you